Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे नींबू का Khatta Meetha Achar. फ्रेंड्स, Nimbu Ka Achar सुनते ही तो सभी के मुंह में पानी आ जाता है और खाने का भी मन करता है। तो चलिए फिर desi tarike se आज Khatta Meetha Achar बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक किलो नींबू लिए हैं और अच्छे से मैंने नींबू को धो लिया है। आपके पास जैसे छोटे या बड़े जैसे नींबू अवेलेबल हो आप वैसे ले सकते हैं। फिर मैंने इस तरह का नमक लिया है जो मोटे दाने में आता है, मोटा वाला नमक लिया है। और इस तरह की मैंने एक छोटी मटकी ली है मिट्टी की, और आज हम इसके अंदर Nimbu Ka Achar बनाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स कैसे बनता है। सारे नींबू को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और वॉश करके मैंने अच्छे से सुखा के इसके अंदर सारे नींबू डाल दिए हैं। और जो नमक लिया था वो भी डाल दिया है। नमक तकरीबन मैंने आधी छोटी कटोरी लिया है वो डाल दिया है। और एक सूती कपड़े की सहायता से मैंने इसका मुंह ऊपर से बांध दिया है। इस तरह से रुमाल या कोई भी आप कपड़ा ले सकते हैं। तो मैंने अच्छे से रुमाल की सहायता से बांध दिया है और इस तरह से अच्छे से इसे मिक्स कर दिया है हिलाते हुए। तो तकरीबन इस तरह से मैंने इसे चार से पाँच दिन तक मटकी के अंदर ही रखा है और बीच-बीच में मैंने इसे हिला दिया है ताकि नमक ऊपर नीचे हो जाए और नींबू अच्छे से गल जाए। अच्छे से नींबू हमारे गल चुके हैं। पाँच दिन का मैंने इसे समय दिया था। तो अच्छे से गलने के बाद मैंने नींबू को इस मटकी के अंदर से निकाल लिया है और नमक को भी मैंने अलग कर दिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, नींबू का कलर भी चेंज हो गया है और अच्छे से नींबू गल गए हैं। नमक का भी थोड़ा कलर चेंज हो गया है। तो इस नमक को आप दोबारा कभी अचार बनाएं तो काम में ले सकते हैं। फिर नींबू को मैंने पानी में डाल के अच्छे से वॉश कर लिया है ताकि इस पे जो भी मिट्टी वगैरह हो वो हट जाए। और नींबू को मैंने बीच में से चाकू की सहायता से थोड़ा-थोड़ा काट दिया है। आपको छोटे या बड़े जैसे शेप में काटना हो आप वैसे काट ले। तो मैंने सारे नींबू को काट लिया है ताकि अचार अच्छे से बनाया जा सके। तो नींबू हमारे कट चुके हैं और मैंने इस तरह का काला वाला गुड़ लिया है। आपके पास जैसा गुड़ हो वैसा डाल सकते हैं। तो मेरे को ये ज़्यादा अच्छा लगता है, इससे ज़्यादा अचार अच्छा बनता है, तो इसलिए मैंने ये लिया है। और मैंने छोटे पीसेस में इसे तोड़ लिया था तो इसे मैंने इसमें डाल दिया है। आप चाहे तो शक्कर भी डाल सकते हैं, पर मैंने गुड़ से बनाया है, बहुत टेस्टी बनता है। तो छोटा चम्मच मैंने इसके अंदर काला नमक डाला है और अच्छे से हिला लिया है। फ्रेंड्स, मेरे को ये बर्तन थोड़ा छोटा लग रहा था तो मैंने बड़े बर्तन के अंदर सभी को ट्रांसफ़र कर लिया है। अच्छे से मैंने इसे हिला लिया है और एक घंटे के लिए मैंने इसे ढक के रख दिया है। तो गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है और देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर अचार दिख रहा है। पर अभी इसमें और मसाले डालने बाकी है। तो मैंने इसके अंदर इलायची पाउडर और काली मिर्च पाउडर दोनों को एक साथ डाल दिया है और थोड़ा सा सौंफ का पाउडर और दाना मेथी का पाउडर भी वो भी डाल दिया है। आधा आधा छोटा चम्मच सभी मसाले डाले हैं और थोड़ा सा वाइट नमक, थोड़ा सा काला नमक और थोड़ा सा मैंने इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाला है। तो अच्छे से सभी को मैंने मिला दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप जो भी मसाले डालना चाहें वो डाल सकते हैं। फिर मैंने अच्छे से हिलाने के बाद कांच के इस जार को भर दिया है। आप चाहे तो इसे धूप में भी रख सकते हैं और वैसे तो ये तैयार है। फ्रेंड्स, हमारा Khatta Meetha Achar तैयार है।
आपको ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और जिस जिसके मुंह में अचार को देख के पानी आ रहा है वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको desi tarike se बना ये अचार की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.